समस्तिपूर नगार थनाचित्र के बहादुर पूर न्यू प्रोफेसर कॉलनी इस्थित एक मकान में पती-पत्नी की संदिग्द मौत हो गई मिर्तक दमपती की पहचान करपुरी गराम थनाचित्र के 35 वर्षिये आसिस राज उर्फ सोनू और उसकी 30 वर्षिये पत्नी निधी की रूप में की गई है मिर्तक दमपती बहादुर पूर इस्थित अपने मकान में रहते थे जहां आसिस की दोनों बहान आनामी का वो अराधना भी साथ में ही रहती थी मंगलवार की सुभा पती पत्नी को आसिस की दोनों बहनों ने सहर के ही एक नीजी अस्पताल में भरती कराया जहां चिकित्सकों ने दोनों को मिर्थ घोसित कर दिया दोनों दमपती के चेहरे काले पड़ गये थे डॉक्टर ने जहर से मौत की बाद बताई है इसके बाद आसिस की दोनों बहने अपने भाई और भावी का सबले कर करपुरी गराम ठाना छितर के जगत सिंगपूर गाउं पहुचकर अंतिम संसकार की तयार में जुट गई इसी बीच मिर्थका निधी के माईके में इसकी सूचना मिल गई सूचना पर पहुचे निधी के भाई एबम अन परजनों ने करपुरी गराम ठाना और डायलेक सबारा को इसकी सूचना दी सूचना पर पहुची पुलिस ने दोनों के सब को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए सदर अस्पताल भीज दिया है मिर्तका का भाई नवाब गंज निवासी तरून कुमार का बताना है कि उसे उसके बहनोई की बहन के दोरा तवियत खराब की सूचना दी गई थी मौत के बाद उसे कोई भी सूचना नहीं दी गई जबकि दोनों बहनों ने बताया कि उसके भाईया और भावी ने आपस में जगरा होने पर जहर खा लिया है इधर गाउं में घटना को लेकर तरह-तरह की चर्चा चल लई है वहीं A.S.P. संजे पॉंडे ने बताया इस सब को पोस्माटम के लिए सदर अस्पराल भीजा गया है मामला घरेलू बिवाद से जुरा हुआ है इस दोनों दोनों मेरे भाई और भावी थें आशिष राज और नेधी कुमारी नवाव गंजकी और आशिष राज बहादूर पॉर्फेसर कॉनली और जगात सिंग पूरून का गाउं हूं क्या नाम हूँ आपका मेरा नाम अनामिका कुमारी हूं थाना अंतरगत बहादूर पूर नगर कोलोनी है जहां पर पूरी गराम थाना अंतरगत जहां जगत सिंग के गरहने वाले एक परिवार यहां रहता था उसका अपना यहां मकान था तो इननों पती जैसा की दो बचियां उनके अलेडी परिवार में थी जो चछत पर थी चछत से जब उतर के आई तो जो देखी वही बात बताई है कि आर्थिक तंगी के कारण पती पती में बिवाद चलता था दो दिन ती दिन पहले भी मामला आया था तो सल्टाने का परियास किया गया था परिवार वालों के द्वारा आज उसी में सलफास खाने की बात बताई जा रही है कि असीस राज सलफास का लिये उसके बाद उनकी पत्नी भी सलफास का ली ततकाल दोनों को इलाज का ले जाने का प्रयास किया गया लेकिन उसके पूर भी ही उनका मिर्तु हो गई और जब पूलिस को सुचना मिली तो दोनों डेट बड़ी को लाया गया है पोस्माटम कराया जा रहा है और जिस मकान में उल्टी हुआ है और सब चीज को रिजर्ब किया गया है FSL की टीम जो है खलसुबा उसके मुएना करेगी ततकाल इसका पूस्माटम कराकर के विजिस समत करवाई की जाए झाल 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 झाल